हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है सभी का BYJU'S Exam Prep के डिफेंस यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों आज एक इंपॉर्टेंट Notification के साथ मैं प्रेजेंट हुआ हूं और वो Notification है AFCAT एग्जामिनेशन का। कई सारे स्टूडेंट्स जो AFCAT की तैयारी कर रहे थे उनके लिए गुड न्यूज आ गया है कि AFCAT की वैकेंसी डिक्लेयर कर दी गई है दोस्तों, और ये वैकेंसी आज ही डिक्लेयर किया गया है, यानी Notification आज आया है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम समझेंगे कि Notification में क्या-क्या है, कितनी वैकेंसीज हैं, क्या eligibility क्राइटेरिया है, क्या एज क्राइटेरिया है, क्या एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। तो सारे टॉपिक्स पर डिटेल्ड वे में हम डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों आपको सेशन के साथ बने रहना है अंत तक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं कि टोटल वैकेंसीज कितनी हैं। तो टोटल जो वैकेंसीज हैं AFCAT 1 2024 में, तो टोटल वैकेंसीज दोस्तों 317 हैं, जिसमें फ्लाइंग ब्रांच के लिए बात करें तो फ्लाइंग ब्रांच के लिए फ्लाइंग ब्रांच में टोटल 38 वैकेंसीज हैं और जिसमें मेल के लिए 28 वैकेंसीज हैं और फीमेल के लिए 10 वैकेंसीज हैं। देन ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल, तो बात करते हैं जो ग्राउंड ड्यूटी है टेक्निकल के लिए, तो ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल में दोस्तों टोटल 161 वैकेंसीज हैं, जिसमें मेल कैंडिडेट्स के लिए 145 वैकेंसीज हैं और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 16 वैकेंसीज हैं। फिर ground duty non tech, ground duty non tech में दोस्तों 114 वैकेंसीज हैं, जिसमें मेल के लिए 98 वैकेंसीज हैं और फीमेल के लिए 16 वैकेंसीज हैं। तो ये दोस्तों टोटल डिस्ट्रीब्यूशन है कि फ्लाइंग ब्रांच में 38, ग्राउंड ड्यूटी टेक्निकल में 161, ग्राउंड ड्यूटी नॉन टेक में 114 वैकेंसीज हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं एज की। तो एज eligibility क्या है? तो जो फ्लाइंग ब्रांचेस हैं, फ्लाइंग ब्रांच के लिए जो एज eligibility है वो 20 टू 24 इयर्स की है, यानी जिन कैंडिडेट्स का जन्म 1 जनवरी 2001 से लेकर के 1 जनवरी 2005 के बीच में हुआ है, दोनों डेट्स इंक्लूसिव हैं, वो फ्लाइंग ब्रांच के लिए एलिजिबल हैं। ग्राउंड ड्यूटी के लिए चाहे वो टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल हो, इनकी जो एज eligibility है दोस्तों वो है 20 से लेकर के 26 साल तक। और यहाँ पर अगर आपकी एज 2 जनवरी 1999 से लेकर के 1 जनवरी 2005 के बीच में है तो आप एलिजिबल हैं। फिर बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन की। तो क्वालिफिकेशन की बात करें तो क्वालिफिकेशन अगर आप फ्लाइंग ब्रांच के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो टेन प्लस टू में आपका होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथमेटिक्स आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, जिसमें आपके 50% मार्क्स होने चाहिए, प्लस 60% मार्क्स होना चाहिए आपका ग्रेजुएशन में। और वही अगर आप नॉन टेक के लिए अप्लाई कर रहे हो तो उस कंडीशन में भी सेम है कि फिजिक्स एंड मैथ्स में आपका 50% होना चाहिए, प्लस 60% होना चाहिए ग्रेजुएशन में। और वही अगर आप टेक्निकल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिजिक्स प्लस मैथ्स में आपका 50% होना चाहिए टेन प्लस टू में, प्लस बीटेक में आपके 60% ओवरऑल मार्क्स होने चाहिए। तो ये दोस्तों eligibility क्राइटेरिया है। साथ ही साथ बात कर लेते हैं फॉर्म फिलिंग डेट की। तो जो फॉर्म फिलिंग का डेट है वो स्टार्ट हो जाएगा 1 दिसंबर से 11 बजे दिन से और चलेगा 30 दिसंबर तक और 11 बजे रात तक 2023। साथ ही साथ दोस्तों जो एग्ज़ाम की टेंटेटिव डेट है, एग्ज़ाम की जो डेट होगी वो होगी लास्ट वीक ऑफ फरवरी में, और ये टेंटेटिवली होगा 23, 24 और 25 फरवरी को। तो टेंटेटिवली 23, 24 और 25 फरवरी को एग्ज़ाम होना है। एग्ज़ाम का जो मोड होगा वो होगा ऑनलाइन मोड पे, और जो क्वेश्चंस होंगे वो सिर्फ होंगे इंग्लिश में। तो क्वेश्चंस होंगे सिर्फ इंग्लिश में, और जो इसकी फ़ी है, एग्जामिनेशन फ़ी है, वो 250 रुपीज़ है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने आपके साथ इंपॉर्टेंट सारे पॉइंटर्स जो रिलेटेड हैं AFCAT एग्जामिनेशन की वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर दिया है। एक बार आप इसको बहुत अच्छे से देखो और फिर आपको सारी की सारी जो इसकी कंसर्न्स हैं वो क्लियर हो जाएंगी कि क्या-क्या eligibility है, और आप सभी लोग अपनी eligibility को प्रॉपरली, चाहे वो एज का हो या क्वालिफिकेशन का हो, सारी चीज़ें एक बार अच्छे से आप मैचअप करके देख सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये सभी को समझ में आ गया होगा कि क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या फॉर्म फिलिंग की डेट है, एग्जाम की फीस क्या है और किस मोड में एग्जाम होगा और क्वेश्चंस होंगे सिर्फ इंग्लिश में। तो I hope दोस्तों यहाँ तक सभी को क्लियर हो गया होगा। दोस्तों इसी के लिए BYJU'S Exam Prep आपके लिए लेकर के आया है Udaan, a foundation course for AFCAT 1 2024 और इसकी क्लासेस दोस्तों स्टार्ट हो जाएंगी कमिंग वेंसडे से 22 नवंबर से। और इस कोर्स का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि वो है कि सिलेबस कवर आपका बिफोर द एग्जामिनेशन होगा। स्टैटिक जीके जो काफी मेजर रोल प्ले करता है, काफी मेजर रोल प्ले करता है AFCAT के एग्जाम में, तो स्पेशल सेशन होगा स्टैटिक जीके के लिए भी। और सिलेबस और कोर्स इस तरीके से डिजाइन है कि आप इजीली 220 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हैं कि कहीं आप मेरिट आउट होने की आपकी कोई संभावना नहीं है। और लास्ट ईयर दोस्तों जो AFCAT 1 2023 हुआ था, इस बैच के सक्सेस रेट की बात करूं तो 75% ऑफ द एस्पिरेंट्स जो इस कोर्स के पार्ट थे उन्होंने अपना रिटन एग्जाम क्लियर किया था। और इसी के कैंडिडेट थे Sanjeev Jaju, all India rank 11 AFCAT 2 2022 में। तो दोस्तों अभी तक अगर आपने तैयारी नहीं स्टार्ट की है तो well this is the high time to start your preparation and clear the examination with flying colours. तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि सभी को नोटिफिकेशन समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या इंपॉर्टेंट सेगमेंट्स हैं नोटिफिकेशन के, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं। और साथ ही साथ फिर से बता देता हूं कि आपका एयरफोर्स ने AFCAT 1 2024 का नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया है। तो इस सेशन में दोस्तों इतना ही, मिलेंगे अपने रेगुलर सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।